Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों बहुत बड़ी अपडेट है आप सभी कैंडिडेट के लिए जो रेलवे एएलपी एंड टेक्नीशियन के बच्चे, यानी कि एएलपी अगर आप टेक्नीशियन की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये गुड न्यूज़ है जो कि मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। न्यू रिक्रूटमेंट 2022-23 को लेकर एक अब ऑफिशियली डेटा रिलीज की गई है रेलवेज द्वारा, जहां पर बताया गया है कि इस जोन में कितनी वैकेंट पोस्ट खाली है। बड़ी रिक्रूटमेंट आने वाली है गाइस एएलपी टेक्नीशियन की। जितने भी कैंडिडेट इस वीडियो को देख रहे हैं पूरा देखिएगा। एंड लास्ट में बता रहा हूं कि अब अपनी तैयारी जो प्रिपरेशन है वो कंटिन्यू कर दें गाइस, क्योंकि बम्पर वैकेंसीज निकलने वाली है एएलपी टेक्नीशियन की। चलिए डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं so do subscribe and hit the bell icon, ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट आपको बराबर मिलती रहे। तो गाइज ये आर्टिकल जो पब्लिश की गई है दैनिक नवज्योति आर्टिकल पब्लिश की गई है न्यूज़पेपर में, जो कि राजस्थान की एक प्रतिष्ठित जो है पत्रिका टाइप की ये भी एक पब्लिसिटी करती है और बहुत ही ऑथेंटिक न्यूज़ टोटली रेलवे द्वारा पब्लिश की गई है। आप देख सकते हैं लोको पायलट के रिक्त पद भरने को लेकर रेलवे बोर्ड ने दिखाई सख्ती। इसके लेकर क्या है कि बढ़ती ट्रेनों के बावजूद रेलवे में आठ हज़ार नौ सौ अड़सठ जो पद है लोको पायलट के तत्कालीन रिक्त है, यानी कि बिना ऑफिशियल डेटा के अगर मैं बात करूं, जो कि अलग अलग जोनों से अभी तक वैकेंट को फिल नहीं किया गया है 2018 वाले के हिसाब से, फिर भी रिक्रूटमेंट जो अभी सिर्फ वैकेंट है वो आठ हज़ार नौ सौ अड़सठ पद यहाँ पर जो है वो खाली है, सिर्फ खाली है। तो आप समझ सकते हो कि हर साल कितने वैकेंसी, हर साल कितने लोको पायलट जो रिटायर करते हैं। तो उसके अपडेटन से अगर मैं बात करूं तो ऑलमोस्ट कितना लगभग चला जाएगा, कम से कम चालीस हज़ार प्लस वैकेंसीज का अंदाजा आप लगा सकते हो कि वैकेंसीज निकल सकती है 2022-23 में। और यहाँ देख लेते हैं क्या क्या अलग अलग दिया गया है। नवज्योति यहाँ पर आप देख सकते हैं जोधपुर है। रेल मंत्रालय की ओर से नई ट्रेन संचालन को लेकर भले ही नियमों में बदलाव कर मांग अनुसार ट्रेनों का संचालन कर दिया, मगर जोनल रेलवे द्वारा रिक्त पदों को गंभीरता से नहीं लेने से रेलवे में वर्तमान में रनिंग सर्वंग जो आठ हज़ार नौ सौ अड़सठ पद लोको पायलट के रिक्त हो गए हैं। ये तत्कालीन रिक्त हैं जो कि बताया गया। मैं जोनल वाइज भी बताऊंगा कि इस जोन में कितनी वैकेंसी है। आराम से थोड़ा सा वीडियो देखें, गंभीरतापूर्वक मैं यहाँ पर लेने वाला हूँ आपको। देन इसकी सिलेबस एंड एग्जाम पैटर्न भी एक बार मैं डिस्कस कर लूँगा डिटेल में, ताकि आप अपनी तैयारी को जो है वो बहुत ही सहज से स्टार्ट कर सकें। नेक्स्ट यहाँ पर देखा बताया गया है कि इससे सहज अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि कार्यरत रेलवे लोको पायलट से कितने घंटे ट्रेन वर्क करवाया जा रहा है होगा, हो जाहिर सी बात है उन्हें किस प्रकार रेस्ट मिल रहा होगा। रेलवे बोर्ड द्वारा सेफ्टी रिव्यू को लेकर चलाए जा रहे अभियान के तहत रेलवे देश भर के जोनल रेलवे में जब भी रनिंग कार्यक्रम रिक्त पद का जो डेटा है वो निकाला जाता है तो आश्चर्यजनक हो जाते हैं आंकड़े सामने आए। तो वो आसान सी बात है, ये सब चीज़ नॉर्मल है। मसलन लोको पायलट की पद है आठ हज़ार नौ सौ अड़सठ जोनल रेलवे में जो है अभी फिलहाल खाली पड़ी है। रेलवे बोर्ड ने जो शिकायती I mean शक्ति दर्शी है उसको लेकर देखते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर इनका क्या कहना है रेलवे का कि उत्तर पश्चिम रेलवे जो मजदूर संघ है द्वारा निरंतर लोको पायलट के रिक्त पदों को भरने की मांग उठाई जा रही है, जिसमें से अजय शर्मा कार्यकारी जो है ये सब मुख्य हैं। मजदूर संघ जोधपुर लोको पायलट के रिक्त पदों रहते सुरक्षित ट्रेनों का संचालन नहीं हो सकता, जहां पर एन डब्ल्यू आर ई द्वारा रिक्त पद रखने का विरोध किया जाता है। ये आपके संचालक सब हैं। नेक्स्ट बताया जा रहा है रिक्त पद के कारण लोको पायलट को नियमानुसार विश्राम नहीं मिल पाता है। अलरसा द्वारा निरंतर लोको पायलट के पद भरने की मांग की जा रही है। यानी कि बहुत ही ज़्यादा इस पे जो बात अभी उठ रही है गाइस, यहाँ पर सख्ती की बात की गई है। हादसों को देखते हुए हुई सख्ती, काफ़ी सारे हादसे हुए हैं निरंतर। अगर आप रेलवे के हिसाब से मैं बात करूँ तो काफ़ी सारे हादसा हुए हैं। इस पर रेलवे बोर्ड ने डिप्टी डायरेक्टर जो कि ईस्टर्न रेलवे से इन सभी जोनल रेलवे को आदेश दिया कि सुरक्षित ट्रेनों को संचालन को देखते हुए इन रिक्त पदों को जल्द भरा जाए। यानी कि वैकेंसी एलपी टेक्नीशियन की बहुत ही जल्द आने वाली है, तो होपफुली आप अपनी तैयारी स्टार्ट करो। अगर मैं जोनल वाइज की मैं टोटली डिस्कस करूं तो किस जोन में कितने रिक्त पद हैं, जैसे कि रेलवे की मैं बात करूं तो आप देख सकते हैं सीआर सेंट्रल रेलवे में मेल के लिए तीन सौ चौहत्तर है, फिर मोटरमैन के लिए आप देख सकते हैं एक सौ बाईस है, सेंटर के लिए अट्ठासी है, सहायक के लिए एक सौ वन फोर्टी नाइन है, इकोस्ट के लिए एक हज़ार अड़तीस पोस्ट खाली है, तीन सौ उनहत्तर सहायक के लिए यानी कि एलपी असिस्टेंट के लिए, सेंटर के लिए एक सौ संतानवे है, ईसीआर में आपको पाँच सौ अट्ठासी मिल जाएगी, दो सौ संतानवे सेंटर, दो सौ बयालीस मोटरमैन के लिए, एक सौ चौरासी है सहायक के लिए। एनसीआर में चौदह सौ चौरानवे वैकेंसी, एक सौ इक्यावन है सेंटर, छः सौ छत्तीस है सहायक के लिए। देन आपको एनएफआर मिल जाएगी दो सौ बयालीस मेल के लिए, उसके बाद एक सौ तैंतीस है सेंटर, फोर्टी थ्री इधर है। एनआर में नौ सौ इक्कीस पोस्ट है, एक छः सौ अस्सी सेंटर में एक सौ, ये सब सारी ट्रेनें हैं जो कि अलग अलग जेनवे वाइज यहाँ पर डिवाइड की गई है। एन डब्ल्यू आर में मिल जाएगी। नेक्स्ट आपको मिल जाएगी S C R south central railway के हज़ार चौरासी पोस्ट है जो मेल है, देन दो सौ उनासी सिर्फ है सेंटर में और एक हज़ार चौबीस सहायक के लिए है। उसके बाद एस सी आर के लिए मिल जाएगी, एस ई सी आर मिल जाएगी एक हज़ार बहत्तर, ग्यारह सौ बहत्तर, एक सौ उनचालीस है आपका, एक सौ उनचास है सेंटर में, एक हज़ार आठ है आपका सहायक में। यानी पोस्टें बहुत ही ज़्यादा खाली है। अगर फिलहाल की आप देख सकते हैं कि फिलहाल आठ हज़ार नौ सौ अड़सठ पद, ये तो, तो टोटली जोनल वाइज अभी कुछ ही जोन को डिफरेंट किया गया। आप देख सकते हैं ये सारे जोन यहाँ पर आपको मिलने वाले नहीं हैं। कुछ ही जोन को डिफाइन करके यहाँ पर बताया गया कि आठ हज़ार नौ सौ अड़सठ पोस्ट है जो कि मेल है, मोटरमैन के लिए पाँच सौ संतानवे है, सेंटर के लिए तीन हज़ार चार सौ छियालीस पोस्ट है, सहायक के लिए दो हज़ार तीन सौ छत्तीस। अगर सबको ऐड किया जाओ तो कितनी वैकेंसी निकल के आती है सोचो आप, लगभग पंद्रह सोलह हज़ार वी एल पी यहाँ पर निकल के आ जाती है। देन अगर रिक्रूटमेंट आउट की जाती है तो यहाँ पर भविष्य को लेकर आउट की जाती है, ये नहीं कि जितना वैकेंसी खाली है उतनी वैकेंसी निकाली जाती है, उसकी डबल यानी कि जितनी वैकेंट खाली है उसके डबल को लेकर रिक्रूटमेंट आती है और एक वेटिंग किया जाता है, यानी कि तीन गुना वैकेंसी निकलती है। तो अगर यहाँ पे मान सकते हो सोलह पंद्रह सोलह हज़ार ही मान सकते हो, पंद्रह या पैंतालीस यानी कि चालीस हज़ार के करीब। तो देखिए चालीस हज़ार वैकेंसी कहीं नहीं जाने वाली है जब भी रिक्रूटमेंट आएगी। जितने भी कैंडिडेट हैं गाइस, ऑलमोस्ट ऑल कैंडिडेट से रिक्वेस्टेड है आप सभी से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करें। सिलेबस एंड एग्जाम पैटर्न की मैंने प्रीवियस वीडियो बना दी है, आप देख सकते हैं। आईटीआई के कुछ ऑलमोस्ट टेक्निकल ट्रेड वाले इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, देन डिप्लोमा वाले फिल कर सकते हैं, उसके बाद जो भी आपके डिग्री वाले फिल कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, साथ में टेक्नीशियन की भी निकलेगी। यहाँ पर ओनली फोकस किया गया है लोको पायलट का। वैकेंसी अब कब तक निकल सकती है इसका कोई एग्जैक्टली डेटा जो है यानी कि कोई डेट है रिलीज नहीं की गई है। फिलहाल आप यहाँ पर जान लो कि इस पर वैकेंसी जल्द जल्द भरी जाए। फिर भी अगर मैं एक डेटा अनुमान लगाऊं कि कब तक वैकेंसी निकल सकती है तो मई से जून के बीच में आपको कोई डेटा देखने को मिल सकती है, क्योंकि ऑलमोस्ट जुलाई तक तो ग्रुप डी एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे आपके जून जुलाई में। तो कहीं ना कहीं आपको जून जुलाई में तक ही, उसके बाद तक ही आपकी जो है इसकी कोई वैकेंट मिलेगी, क्योंकि सबसे पहले एनटीपीसी जो कि ग्रुप सी की वैकेंसी है उसका एग्जाम पहले होगा, तो ग्रुप सी क्लियर हो जाएगा, उसके बाद देन ग्रुप सी की वैकेंसी फिर से निकाली जाएगी एएलपी टेक्नीशियन की, देन आरआरबी जेई की। तो आरआरबी जेई के स्टूडेंट भी अगर यहाँ पे कोई हैं तो मैं पहले बता दूं आरआरबी जेई की भी वैकेंसीज मिलेगी, लेकिन वो अक्टूबर सितंबर के बाद ही आपको देखने को मिलेगी, जब तक ग्रुप डी का एग्जाम नहीं खत्म हो जाता। तो बस यही कहना है आप सभी कैंडिडेट के लिए कि अपनी तैयारी स्टार्ट कर दो। सिलेबस में पहले बता चुका हूँ क्या क्या सिलेबस होता है, एग्जाम पैटर्न क्या होता है, प्रीवियस जो कि क्वेश्चन आए हुए थे 2018 में उसकी प्रैक्टिस सेट तैयार करो, उसी के हिसाब से यहाँ पर जो है क्वेश्चन क्रिएट करो, उसका मॉक टेस्ट ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट लगाओ। अगर मैं बात करूं 2018 के सारे पेपर अगर आप सॉल्व कर सकते हैं तो आराम से ऑलमोस्ट 60% आपके क्वेश्चन वहीं से कवर हो जाएंगे, 60 टू 70%। देन थोड़ा सा अपडेटेड क्वेश्चन जो आ रहे हैं, जो कि अब क्या होता है ना कि यहाँ पर टीसीएस एक अच्छे लेवल पे क्वेश्चन अब तैयार कर रही है, तो जो भी न्यू एग्जाम्स होंगे एनटीपीसी सीबीटी 2 के या फिर ग्रुप डी के, उसके हिसाब से आप क्वेश्चन रेडी करो और उसके हिसाब से प्रिपरेशन करो। तो क्या होता है कि मैथ में टिपिकल क्वेश्चन आने लगे, मैथ रीजनिंग में बैंकिंग लेवल क्वेश्चन घुसाने लगा अब रेलवे, तो इसको लेकर थोड़ा अपडेटेड रहो, देन आराम से आपकी एलपी टेक्नीशियन निकल जाएगी एग्जाम्स। तो बस यही अपडेट देना था। कैसी लगी न्यूज़ जरूर बताइएगा, यूजफुल लगी हो please like share and subscribe करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।